Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा 16 exercise 16.1 now we discuss about the question number third. Find the mean of the following frequency distribution. हमें मीन निकालना है। मीन का हमारे पास फॉर्मूला होता है मीन सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, यानी हमने जो डाटा ऑब्जर्व करेंगे उसकी हमें एडिशन करनी पड़ेगी। बाय में नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, कि जितने नंबर्स को हम ऑब्जर्व करेंगे वो बाय में उनसे हम डिवाइड करेंगे। अब इस तरह की टेबल में फ्रिक्वेंसी टेबल के अंदर हमारे पास यहाँ जो सिंपल नंबर थे, यहाँ सेवन वन टाइम था, टू भी वन टाइम, सिक्सटीन भी वन टाइम, इसलिए हमने इनको डायरेक्ट प्लस कर दिया। लेकिन इस तरह की टेबल में जो ट्वेंटी वन है वो एट टाइम है, ट्वेंटी टू सिक्स टाइम है, twenty one eight time, twenty two six time, हमारे पास फिफ्टीन टाइम है ये, और ये नाइन टाइम है, और ये थर्टीन टाइम, और ये सेवन टाइम। यानी डाटा के अंदर जो ट्वेंटी सिक्स है वो सेवन बार रिपीट हुआ है, जैसे इस तरह के टेबल के अंदर। अब हमें इन नंबर्स को यानी ट्वेंटी वन को जब एट टाइम हम प्लस करेंगे तो एट से मल्टीप्लाई कर दे तो रिजल्ट हमारा सेम रहता है, यानी इनकी एडिशन आ जाएगी। ट्वेंटी वन को अगर हम एट टाइम प्लस करते हैं तो हमारा रिजल्ट जो आता है वो इनकी मल्टीप्लाई से रिजल्ट सेम होता है। दैट मीन्स हमें क्लियर हो गया कि हमें इन दोनों की मल्टीप्लाई करके सम आ जाएगा। तो हम एक्स आई और एफ आई राइट करते हैं, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे एट वन जा एट और एट टू जा सिक्सटीन, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स जा ट्वेल्व और वन थर्टीन। आगे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे three hundred forty five, two hundred sixteen, three hundred twenty five और यहाँ से फोर्टी टू, फोर, फोर्टीन और एट, तो यहाँ से वन एटी। यानी दैट मीन्स जो नंबर हमने ऑब्जर्व किए ट्वेंटी वन को हमने एट टाइम प्लस कर दिया ये आएगा, ट्वेंटी टू को हमने सिक्स टाइम प्लस कर दिया तो ये आएगा, ट्वेंटी थ्री को फिफ्टीन टाइम प्लस किया तो हमारा ये नंबर आएगा। अब ये जो नंबर हमने ऑब्जर्व किए हैं इनका हमें सम करना पड़ेगा, यानी इसको बोलते हैं हम sigma X I F I. That means इन सब की हम एडिशन करेंगे। जब इन सब की एडिशन करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट one thousand three hundred sixty eight आए। और उसके बाद हमें नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन यानी कितने नंबर्स को हमने ऑब्जर्व किया, तो ये हमारे पास नंबर्स दिए हुए हैं, काउंटिंग दी होती है, ट्वेंटी वन सेवन टाइम है, ट्वेंटी फाइव थर्टी नाइन, ये नंबर्स हैं भी कितनी बार नंबर्स रिपीट हुए हैं, तो ये हमारे पास सब है, सबकी एडिशन करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा फिफ्टी एट। तो अब हमारे पास अकॉर्डिंग टू फार्मूला ही जो हमने ऑब्जर्व किए उन सब की सम हमारे पास होगी one thousand three hundred sixty eight. और कितने नंबर्स थे, फिफ्टी एट नंबर्स थे, तो हमने इसको डिवाइड किया है। पहले इसको रिड्यूस कर लेते हैं, अगर किसी टेबल से कट होता है, ये टू से कट होता है, टू की टेबल में हमारे पास सिक्स जा ट्वेल्व, वन एट जा और फोर, इसको डिवाइड करेंगे तो टू जा और यहाँ से नाइन जा एटीन। अब इसको हम ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करके डेसिमल प्लेस तक लेके आएंगे।
इसमें ट्वेंटी वन हम टू जा पे, क्योंकि ट्वेंटी नाइन को थ्री जैसे मल्टी थ्री टू जा सिक्स होता है, लेकिन यहाँ से कैरी होके नंबर आएगा तो ये नंबर ज़्यादा होता है, तो हम टू जा पे ही चेक करेंगे। टू जा पे हमारे पास टू नाइन जा एटीन, वन कैरी टू जा और फिफ्टी एट, जीरो वन और फोर। यहाँ से अब हमारे पास टेन है, अगर यहाँ से टू फाइव जा टेन होता है, अगर फाइव से करेंगे तो यहाँ से कैरी भी नंबर आ जाएगा, तो नंबर ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ से थ्री जा पे चेक कर लेते हैं, ट्वेंटी नाइन थ्री जा पे, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टू जा सिक्स और एट, एटी सेवन थ्री जा पे। इसके बाद सेवन और यहाँ से वन, यानी हमेशा चेक कीजिए जो रिमाइंडर है वो इससे कम बचना चाहिए, तो दैट मीन्स हम राइट हैं। अब आगे डेसिमल का वन प्लेस, डेसिमल का वन प्लेस, डेसिमल के बाद अकॉर्डिंग टू नीड आप जीरो उतार सकते हो। वन सेवेंटी, ट्वेंटी नाइन को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं, six fifty four five six जब पे करेंगे तो फोर्टीन और यहाँ से सिक्स टू ट्वेल्व और सेवनटीन, वन सेवेंटी फोर ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ से फाइव जा पे हम लेके जाएंगे। फाइव जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फोर फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फोर कैरी टेन और फोर्टीन, रिमाइंडर यहाँ पे फाइव बचेगा और यहाँ से सिक्स में से टू ट्वेंटी फाइव। अब एक प्लेस और निकाल लेते हैं यहाँ से। अब ये सिक्स जा पे था, सेवन जा एट जा के पास एट टू जा सिक्सटीन, ट्वेंटी नाइन को एट से डिवाइड मल्टीप्लाई करते हैं, सेवेंटी टू सेवन है, एट टू जा सिक्सटीन और यहाँ से सेवन ट्वेंटी थ्री, तो यहाँ से एट जा पे जाएगा। अब हमने इसकी प्योर वैल्यू निकालनी, ट्वेंटी थ्री पॉइंट हमने पहले यहाँ टू डेसिमल तक निकालना है, यहाँ भी इतना भी हम छोड़ सकते हैं, अगर हमें एक डेसिमल नंबर तक प्योर रखना है तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट जो नंबर हम रिमूव कर रहे हैं अगर वो फाइव या फाइव से ज़्यादा है, यानी जो फिफ्टी एट किसके नज़दीक होता है, सिक्सटी के नज़दीक होता है, तो हम सिक्सटी डेसिमल के बाद जीरो हम लगाते नहीं, इसकी कोई वैल्यू नहीं थी, इसलिए हमारे पास twenty three point six is the answer. Now question number four, find the median of the given data. जो डाटा हमारे पास गिवन है उसका हमें मीडियन फाइंड आउट करना है। Median that means mid value. इसके लिए सबसे पहले जो डाटा हमारे पास गिवन है उसको हमें अरेंज करना पड़ेगा डिसेंडिंग या असेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमारे पास इलेवन नंबर है, उसके बाद ट्वेल्व, थर्टीन, थर्टीन के बाद हमारे पास फोर्टीन नहीं है, फिफ्टीन है, यस, सिक्सटीन है, एटीन है एंड नाइनटीन है। चेक कर लीजिए, one two three four five six seven, one two three four five six seven. इसको हम बड़े इजी वे से कराना करेंगे। इसके लिए क्या है हमारे पास, देखिए दोनों तरफ से आपके पास मैच, ये मैच, ये मैच, जो बीच में नंबर हमारे पास रिमाइंडर है वो हमारे पास क्या मीडियन है, जो मिड वैल्यू हमारे पास क्या है वो फिफ्टीन। तो इसका जो मीडियन हमारे पास क्या हुआ is fifteen, fifteen is answer.
आगे फिर इसको अरेंज करेंगे हम बी पार्ट को। यहाँ सबसे पहले हमारे पास मीडियन में यही तरीका है कि हम अरेंज करेंगे डिजिट को अकॉर्डिंग टू असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। 203, 400 है, ये 600 है, ये 198, 108। तो सबसे पहले 108.8, उसके बाद हमारे पास 148.8, उसके बाद 48 के बाद हमारे पास 100 में 98.8, आफ्टर दिस 198 के बाद 203.3, आफ्टर दिस 200 के बाद 300 नहीं है, 400 है, 400 टू टाइम है, 415.5, सेकंड है 432.9, फिर हमारे पास 400 के बाद 500 नहीं है, 600 है हमारे पास, तो 617.5। डिजिट चेक कर लीजिए, काउंट कर लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7। दूसरा तरीका हमारे पास क्या होता है, अगर हमारे पास नंबर्स की काउंटिंग ओड है तो एन प्लस में 1 बाय में 2, यानी नंबर्स कितने हैं, तो ये हमारे पास टी एच, दैट मीन्स इस वाला नंबर हमारे पास 7 नंबर है, 7 प्लस में 1 बाय में 2, 7 और 1 8 बाय में 2 यानी 2 4 जा 8, तो फोर्थ जो फोर्थ वाला नंबर है वो हमारा मीडियन होगा। या सिंपल तरीका है, अगर नंबर डिजिट कम है तो ईजिली है। देखो एक नंबर हमने ये क्रॉस किया, एक आगे से एक पीछे से, एक यहाँ से क्रॉस किया, यहाँ से क्रॉस किया, फिर यहाँ से क्रॉस किया, यहाँ से क्रॉस कर दिया, जैसे लास्ट में सबसे लास्ट वाला, फिर उससे सेकंड फर्स्ट, सेकंड लास्ट, और उसके बाद फिर हमारे पास जो बीच में नंबर हमारे पास रिमाइंडर है वो हमारे पास क्या होगा, मीडियन, मिड वैल्यू। तो जो मीडियन वैल्यू हमारे पास क्या है, 203 पॉइंट में 3 इज द आंसर। नेक्स्ट है median of first 11 even numbers. Even numbers हमारे पास even number which number divide by 2, तो 2 से 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, यानी 11 है, 11 है तो 22 पे हमारे 11 नंबर्स हो जाएंगे। अब यहाँ से इसका मीडियन ये ऑलरेडी असेंडिंग ऑर्डर में है, तो यहाँ से हम सिंपल तरीका अपनाएंगे। तो यहाँ से एक नंबर आगे से एक पीछे से, यहाँ से एक नंबर आगे से पीछे से ज्वाइन किया, ऐसे ज्वाइन किया, यहाँ से ज्वाइन किया, यहाँ से ज्वाइन किया, रिमाइंडर इज 12। जो हमारे पास जो मिड में वैल्यू आ गई, जो मिड में बची वैल्यू हमारे पास क्या 12, तो 12 इज द आंसर, यानी मिड वैल्यू जो मिड पॉइंट है वो हमारे पास 12 है।
Now D part, first ten multiple of three, three के टेन मल्टीपल, थ्री टेबल यानी मल्टीपल्स होती है उसकी थ्री वन जा थ्री में टेबल्स होती है three six nine twelve fifteen eighteen twenty one. तो हमारे पास जो मल्टीपल्स हैं ट्वेंटी फोर ट्वेंटी सेवन और थर्टी, ये हमारे पास फर्स्ट टेन मल्टीपल हो गए। अब इसमें चेक कीजिए, इसमें हमारे इवन नंबर है, जो नंबर्स है वो इवन नंबर है, तो ऐसे में हमारे पास दो नंबर्स आते हैं जो बीच में आते हैं। चेक भी कर सकते हो यहाँ से first second last second two, यहाँ से यहाँ से बीच में दो नंबर हमारे पास बच गए, तो दोनों नंबर्स का भी हमें मिड यानी बीच का पॉइंट निकालना होता है, यानी फिफ्टीन और एटीन का मिड वैल्यू निकालनी, किसी की भी मिड वैल्यू निकालनी हो दो नंबर्स आ गए तो दोनों को हम प्लस करेंगे और डिवाइड बाय, किसी का मिड पॉइंट निकालना हो तो हमेशा दो से डिवाइड करते हैं, तो इन दोनों का भी हमें मिड पॉइंट निकालना है तो टू से डिवाइड करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे, यहाँ से एट और यहाँ से five, thirteen, thirteen one carry और यहाँ से थर्टी थ्री बाय में टू। अब इसको टू से डिवाइड करेंगे, थर्टी थ्री को आप टू से डिवाइड करोगे तो डेसिमल में, या आप डायरेक्टली चेक कर सकते हो, टू वन जा two, one is remain, sorry one is remainder, thirteen हो जाएगा, टू सिक्स जा यानी सिक्सटीन टू जा थर्टी टू होता है और रिमाइंडर इज वन यानी फाइव। चेक कर सकते हो, टू वन जा टू, वन इज सिक्स जा ट्वेल्व, वन, डेसिमल यहाँ पे डेसिमल, डेसिमल के बाद जीरो हमारे पास टू फाइव जा टेन यानी हाफ, थर्टी थ्री का हाफ टू से डिवाइड करना दैट मीन्स हाफ, थर्टी टू का हाफ होता है सिक्सटीन और वन का हाफ पॉइंट फाइव, तो sixteen point five is the mid value of this question.